Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप लोगों को अंडर आर्म्स में Rica_wax करना बताऊंगी और यूज़ कैसे करना आगे आपको वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप उतना ही क्वांटिटी में निकालेंगे इसको जितना आपको ज़रूरत हो। ओके, कम पड़ेगा तो आप बाद में और निकाल लीजिए। तो आप लोग हमेशा पूछते हो ना कि ब्लैक अंडर आर्म्स के लिए हमें कौन सी वैक्स यूज़ करनी चाहिए, या फिर सेंसिटिव स्किन है, वैक्स करने के बाद दाने आ जाते हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम जिनको भी है ना उनके लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है कि आप Rica_wax यूज़ करें। प्रॉब्लम के साथ साथ जिनको प्रॉब्लम नहीं है उनके लिए भी ये बहुत अच्छा है। तो पता है ये ऑल टाइप की स्किन वाले लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जिनको बहुत ज़्यादा ब्लैकनेस अंडर आर्म्स में ना, अगर वो इसको यूज़ करेंगे तो धीरे धीरे वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए मेल्ट हो चुका है और कल मैंने फुल बॉडी वैक्स की वीडियो अपलोड की है रिका की ही, तो आप वो वाली वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि अंडर आर्म्स में कैसे करना है। तो Rica_wax करने के पहले हमें लगाना होगा कोकोनट ऑयल। जैसे कि हम नॉर्मल वैक्स यूज़ करते हैं तो सिर्फ हम टेलकम पाउडर यूज़ करते हैं, लेकिन इस वैक्स की खास बात है कि हमें ऑयल यूज़ करना है। ऑयल यूज़ करने से ये और भी ज़्यादा अच्छे से निकलता है। उसके बाद में हेयर की ग्रोथ के अकॉर्डिंग हमें इसे अप्लाई करना होगा। वैक्स कोई भी आप यूज़ करो, हेयर की ग्रोथ के अकॉर्डिंग ही हमें अप्लाई करना होता है। तो इनकी जो ग्रोथ है वो ऊपर की तरफ है, तो ऊपर की तरफ ही मैं लगा रही हूँ। अगर नीचे की तरफ होता तो नीचे की तरफ लगाती। और इस वैक्स की सबसे खास बात ये अच्छी लगती है कि ये एक ही बार में क्लीन हो जाता है, छोटे से छोटे हेयर को भी ये अच्छे से क्लीन कर देता है। जैसे नॉर्मल वैक्स में क्या होता है कि बहुत छोटे हेयर एक बार में नहीं निकलते, उसके लिए हमें दोबारा करना होता है, बट इसमें ऐसी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, एक ही बार में ये पूरी तरीके से क्लीन कर देता है। आप देख सकते हो। और बहुत अच्छे, थोड़ा भी ये चिपचिपा नहीं लगता है। तो सेम वैसे दूसरी तरफ भी कर लेना है, ये देखिए, और ये बहुत अच्छा रहता है। तो मैं तो यही बोलूँगी कि अगर आपके अंडर आर्म्स ब्लैक हो या ना हो, मैं तो इसी को बोलूँगी कि आप यही वाला वैक्स यूज़ करें। ये ऑल टाइप की स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करता है और स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ लगती, बहुत ज़्यादा ग्लो भी करता है। तो देखिए दूसरी तरफ का भी ऐसे अच्छे से ये क्लीन हो गया है। तो ये देखिए मैं आपको बहुत ही नज़दीक से दिखा देती हूँ। इसको करने के बाद में ना तो किसी प्रकार के दाने की प्रॉब्लम होगी आपको और ना ही किसी भी टाइप का आपको रेडनेस आएगा। सिर्फ आपको वैक्स करने के बाद में जो हमारा waxing जेल होता है इसमें मिलता है वो आप अप्लाई करके ऐसे ही छोड़ देंगे। तो कैसा लगा वीडियो आज का कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ में, तब तक ले bye bye, thank you, love you, take care.